हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। चलिए इस Video में हम डिस्कस करते हैं कि Group Policy ऑब्जेक्ट्स को ग्रुप्स के ऊपर कैसे डिप्लॉय किया जाता है। जी हाँ, सुनने में बड़ा अजीब लगता है कि Group Policy ऑब्जेक्ट्स को हम ग्रुप्स पे कैसे डिप्लॉय कर सकते हैं। जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया है कि ग्रुप पॉलिसीज को हम या तो हम लोकल कंप्यूटर पे या साइट्स पे, डोमेन पे या ओयू के ऊपर डिप्लॉय कर सकते हैं, लेकिन ग्रुप्स पे हम डायरेक्टली डिप्लॉय नहीं कर सकते हैं। लेकिन अभी हम जो मेथड डिस्कस करने वाले हैं उसमें हम Group Policy ऑब्जेक्ट्स को डायरेक्टली तो नहीं, लेकिन हाँ इनडायरेक्टली ज़रूर ग्रुप्स पे डिप्लॉय कर सकते हैं। तो देखिए लास्ट वीडियोस में हमने कुछ जीपीओस क्रिएट किए थे, जैसे कि इसमें जिनमें से एक है माई पॉल, और उसमें कुछ हमने सेटिंग्स कर रखी हैं, जैसे कि remove help from start menu and remove run from start menu, और इसको अपने डोमेन पे लगा रखा है किंग डॉट जे एस टी के ऊपर। और आप देखिए क्योंकि Group Policy डिप्लॉय हो चुकी है तो यहाँ पे कोई भी हेल्प नहीं आ रहा है और कुछ भी रन यहाँ पे नहीं आ रहा है। तो अगर हम चाहते हैं कि ये जो माई पॉल है, इसके स्कोप को, स्कोप टैब को क्लिक करते हैं। देखिए ये जो माई पॉल नाम का GPO है ये तभी आपके यूजर्स के ऊपर डिप्लॉय हो पा रहा है क्योंकि यहाँ पे Security Filtering में देखिए लिखा हुआ है the setting in this GPO can only apply to the following groups, users and computers. और बाय डिफॉल्ट इसमें ऑथेंटिकेटेड यूजर्स जो स्पेशल आइडेंटिटी ग्रुप्स होते हैं वो इसके मेंबर हैं। तो यानी कि ये सभी ऑथेंटिकेटेड यूजर्स के ऊपर आपका जो GPO है वो Apply हो जाएगा। और अगर हम डेलीगेशन में जाते हैं तो यहाँ पे भी देखिए ऑथेंटिकेटेड यूजर्स को रीड, रीडर परमिशन मिली हुई है, और अगर वो अगर इसको देख पा रहे हैं तो इसको उनके ऊपर ये GPO Apply भी हो रहा है। और अगर आप चाहते हैं कि ऑथेंटिकेटेड यूजर्स पे ना होके किसी पर्टिकुलर ग्रुप के ऊपर डिप्लॉय होए तो आप उसको यहाँ पे ऐड करवा सकते हैं और इस ऑथेंटिकेटेड यूजर्स को रिमूव करवा सकते हैं। तो इसके लिए मैं जरा Active Directory users and computers open करता हूँ। तो ये किंग डॉट जे एस टी है, इसमें मेरे दो ओ यूज हैं। एक ओ यू में ईशान एंड परम नाम के यूजर्स हैं, दूसरे ओ यू में test user one, test user two और एक ग्रुप है मैनेजर्स, और मैनेजर्स के एक ही मेंबर है टेस्ट यूजर वन। इसमें हम एक और मेंबर ऐड करवाते हैं और उसका नाम है परम। तो आप देखिए दो इसके यूजर्स बन गए हैं। जो ये मैनेजर्स नाम का ग्रुप है ये सेल्स ओयू के अंदर बना हुआ है और इसका जो एक मेंबर है वो अकाउंट्स ओयू के अंदर है। तो हम देखते हैं कि ये जो सेल्स के अंदर मैनेजर्स नाम का ग्रुप है जो हम हमने अभी GPO बनाया है वो इसके ऊपर हम इनडायरेक्टली कैसे डिप्लॉय कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ से ऑथेंटिकेटेड यूजर्स को क्लिक करता हूँ और यहाँ से रिमूव करके ओके प्रेस कर देता हूं। तो देखिए अब ये GPO बेशक से पूरे डोमेन के ऊपर आपने लिंक कर रखा है, लेकिन याद रखिए अगर यहाँ पे Security Filtering में कोई भी एक ग्रुप नहीं है तो ये GPO बेशक से डोमेन पे लगा हुआ है, लेकिन ये किसी के ऊपर भी Apply नहीं होगा। ये ध्यान रखिएगा बात। और यहाँ पे हम ऐड करते हैं और जिस ग्रुप के ऊपर इसको ऐड करवाना चाहते हैं उसके यहाँ पे ऐड करवा देते हैं। तो हम इसको इनडायरेक्टली GPO को Apply करना चाहते हैं मैनेजर्स ग्रुप के यूजर्स के ऊपर। इतना होने के बाद चलिए जरा हम टेस्टिंग करते हैं। तो सबसे पहले तो अपनी पॉलिसी को अपडेट करते हैं, क्योंकि हमने पॉलिसी तो ऑलरेडी इंप्लीमेंट कर रखी है। तो उसके लिए मैं GP update forward slash force command चलाता हूँ और यहाँ से देखिए जो पहले हेल्प एंड सपोर्ट नहीं आ रही थी वो आ गई है क्योंकि मैं लॉगिन हूँ एज अ एडमिनिस्ट्रेटर। और चलिए चेक करते हैं कि ये जो मेरे यूज़र्स हैं, test user one and test Param नाम का यूज़र, उसके ऊपर ये पॉलिसी Apply हो रही है या नहीं हो रही है। तो इसके लिए मैं जरा क्लाइंट पे चलता हूँ। तो क्लाइंट पे पहुँचने के बाद हम लॉगिन करते हैं सबसे पहले एज अ ईशान, जो हमारे मैनेजर्स ग्रुप का मेंबर नहीं है। इसका पासवर्ड हम लगाते हैं, जो भी इसका पासवर्ड होगा, और चेक करते हैं कि इसको हेल्प एंड सपोर्ट बिल्कुल मिल रही है क्योंकि ये मैनेजर्स ग्रुप का मेंबर नहीं है। और अब दोबारा से लॉग ऑफ करते हैं और लॉगिन करते हैं मैनेजर्स ग्रुप के मेंबर की तरह, और उसमें से चाहे तो हम टेस्ट यूज़र वन की तरह लॉगिन करें या फिर परम की तरह लॉगिन करें। तो आप देखिए हमारी पॉलिसी हेल्प एंड सपोर्ट वाली इसके ऊपर Apply हो रही है और इसको हेल्प एंड सपोर्ट इसके स्टार्ट मेनू से रिमूव हो गया है। एक और यूज़र पे इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं और लॉगिन करते हैं एज अ टेस्ट यूज़र वन, और आप देखिए यहाँ पे भी हमारा स्टार्ट मेनू में हेल्प एंड सपोर्ट नहीं है। अब दोबारा Server पे चलते हैं। तो देखिए इस Video में हमने सीखा कि कैसे हम एक GPO को इनडायरेक्टली एक ग्रुप के ऊपर डिप्लॉय कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक ग्रुप बनाया, मैनेजर्स नाम का ग्रुप, और उस ग्रुप के दो मेंबर्स बना दिए। एक मेरे अकाउंट्स ओयू के अंदर है और एक मेरे सेल्स ओयू के अंदर है, परम एंड टेस्ट यूजर वन। और इन दोनों के ऊपर ही हमने पॉलिसी लगानी है। तो हम इनका जो ग्रुप है जो कि मैनेजर्स है उसको यहाँ Security Filtering में ऐड करवा देते हैं। तो यहाँ पे जैसा कि लिखा हुआ है, the setting in this GPO can only apply to the following groups, users and computers. तो मैनेजर्स ग्रुप के यूजर्स के ऊपर ही ये पॉलिसी Apply हो रही है। तो इस Video में हमने सीखा कि हम कैसे इनडायरेक्टली Group Policy ऑब्जेक्ट्स को ग्रुप्स के ऊपर डिप्लॉय कर सकते हैं। तो इस Video में इतना ही। Thanks for listening.